हेलो नमस्कार, वेलकम, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने प्लेटफॉर्म, आपके अपने GK BY: ANIL SIR, आपके अपने प्लेटफॉर्म पे। दोस्तों आज अपन जो चर्चा करेंगे राजस्थान पटवार 2023, इसके अंदर अपन जो चर्चा करने वाले हैं सिलेबस के बारे में। दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको सिलेबस का ही पता नहीं है और वैकेंसी अभी आपके सामने आ चुकी है, यानी कि विज्ञप्ति जारी हो चुकी है, कभी भी फॉर्म आपके भरे जा सकते हैं और एग्जाम बिल्कुल आपके नजदीक है। तो इस वैकेंसी के बारे में अपन बिल्कुल डिटेल से चर्चा करेंगे, इसके सिलेबस में क्या-क्या चीजें हैं, कौन-कौन से पॉइंट है, जीके के अंदर आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना उसके बारे में अपन फुल डिटेल से यहाँ पर चर्चा करेंगे। और यहाँ पर वीडियो को अंत तक आप जरूर देखना ताकि इसके अंदर आपको पटवार से रिलेटेड जितनी भी आपकी, अ, जो प्रश्न है उन सभी प्रश्नों के जवाब आपको मिलने वाले हैं। तो चलते स्टार्ट करते हैं आज के इस, अ, क्लास को। देखो दोस्तों यहाँ पर अगर अपन बात करें तो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड यानी कि 2019 का है दोस्तों, ये अभी नया सिलेबस भी आपका आ जाएगा, सेम टू सेम ऐसा कैसा होने वाला है। बाकी यहाँ पर पटवार सीधी भर्ती 2019 परीक्षा की स्कीम व विस्तृत पाठ्यक्रम के ऊपर अपन चर्चा करेंगे। इसके अंदर अपन देखेंगे दोस्तों कि जैसे यहाँ पर आपके जो सब्जेक्ट है, जैसे जनरल साइंस हो गया, हिस्ट्री हो गया, पॉलिटी हो गया, ज्योग्राफी हो गया, और यहाँ पर, अ, जनरल नॉलेज हो गया, करंट अफेयर हो गया। ये इसका जो पोर्शन है, ये पोर्शंस आपका जो रहने वाला है दोस्तों, ये अप्रोक्स आपके जो है 25 क्वेश्चन यहाँ पर आएंगे। कितने क्वेश्चन आएंगे? 25 क्वेश्चन यहाँ पर आएंगे, जिसके अंदर देख लो क्या क्या आएगा। ये इंडिया लेवल का आएगा, इसके अंदर हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी और यहाँ पर जीके और करंट अफेयर, ये आपका इंडिया लेवल का आएगा, जिसके अंदर 25 क्वेश्चन आएंगे। और सॉरी अप्रोक्स वेटेज 25 क्वेश्चन, मतलब 25% के हिसाब से ये, ये 25% है बिल्कुल। और यहाँ पर 38 क्वेश्चन आएंगे इसके अंदर से, ठीक है। जो आपका 100% सिलेबस है उस 100% सिलेबस में से 25% जो है दोस्तों ये वाला पोर्शन है, ठीक है। इसके अंदर अगर अपन बात करें दोस्तों तो यहाँ पर नंबर ऑफ क्वेश्चंस 38 होंगे। 38 क्वेश्चंस की बात करें दोस्तों यहाँ पर आपको मिलेंगे और ये 76 टोटल मार्क्स के होंगे, ठीक है। इसी प्रकार से ज्योग्राफी हो गया, हिस्ट्री हो गया, कल्चर हो गया, कल्चर एंड पॉलिटी राजस्थान, ये राजस्थान का पूरा का पूरा मैटर है। ये आपका लगभग पूरे सिलेबस का 20% जो है ये आपके यहाँ से नंबर आने वाले हैं दोस्तों, ठीक है। तो 20% ये है, जिसके अंदर अगर मैं बात करूं दोस्तों तो यहाँ से 30 क्वेश्चंस आएंगे। कितने आएंगे दोस्तों? 30 क्वेश्चन आएंगे और 30 क्वेश्चन आपके 60 नंबर के होंगे। आपको पता चल रहा है दोस्तों कि 30 क्वेश्चन यानी कि एक क्वेश्चन आपका 2 नंबर का होगा। चले इसके बाद अगर अपन बात करें दोस्तों जनरल इंग्लिश और हिंदी, जनरल इंग्लिश और हिंदी की बात करूं तो जनरल इंग्लिश और हिंदी जो है दोस्तों वो आपके 15% वेटेज रखते हैं अप्रोक्स आपके पूरे सिलेबस में से।
पंद्रह परसेंट। इसके अंदर आपको बाईस प्रश्न आएंगे। देखो दोस्तों इंग्लिश और हिंदी इनमें से बाईस क्वेश्चन आएंगे जो आपके चौवालीस नंबर के रहने वाले हैं। फिर इसकी बात करें तो यहाँ पर mental ability and reasoning, reasoning का भी बढ़िया अच्छा खासा रोल है कि रीजनिंग भी आपके लगभग तीस परसेंट अप्रोक्स वेटेज है इसका, लगभग तीस परसेंट सिलेबस को कवर करेगी भाई। और यहाँ पर पैंतालीस प्रश्न आएंगे और नब्बे नंबर के आएंगे दोस्तों, ये भी बहुत ही ज्यादा यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। फिर यहाँ पर आता है बेसिक कंप्यूटर, ठीक है, सॉरी यहाँ पर रीजनिंग और बेसिक न्यूमेरिकल एफिशिएंसी, यानी कि टोटल यहाँ पर मैथ रीजनिंग के कितने आएंगे पैंतालीस। और यहाँ पर भी आता है कंप्यूटर, कंप्यूटर का भी बहुत बड़ा रोल है यहाँ पर, और यहाँ पर दस परसेंट कंप्यूटर का रहने वाला है जिसके अंदर पंद्रह क्वेश्चन आएंगे और तीस नंबर यहाँ पर रहने वाले हैं। इसी प्रकार से नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके कितने हो जाएंगे, डेढ़ सौ नंबर को क्वेश्चन हो जाएंगे और टोटल मार्क्स आपके हो जाएंगे तीन सौ मार्क्स। ठीक है दोस्तों, इसके अंदर अगर अपन बात करें टोटल अप्रोक्स वेटेज आपका सौ परसेंट होगा सिलेबस का और टोटल ये आपके सिलेबस में होंगे भाई। अब देखो दोस्तों इसके अंदर अपन जो डिस्कस करने वाले हैं वो डिस्कस करेंगे दोस्तों सिलेबस के ऊपर। देखो भाई इसके अंदर अगर अपन बात करें दोस्तों सबसे पहले general science, history, polity, geography और यहाँ पर जनरल नॉलेज, करंट अफेयर। देखो दोस्तों यहाँ पर general science, history, polity, geography, Indian और जनरल नॉलेज। तो इसके अंदर विज्ञान के देखो साइंस की बात करें तो विज्ञान के सामान्य आधारभूत तत्व, दैनिक विज्ञान, मानव शरीर, आहार, पोषण, स्वास्थ्य देखभाल, ये सब आपको साइंस के अंदर पढ़ना है। साइंस का ये आपका रहेगा दोस्तों। इसके अंदर प्राचीन और मध्यकालीन भारत के इतिहास की प्रमुख विशेषता, यानी कि आपको एक तो एंशिएंट हिस्ट्री पढ़नी है, प्राचीन और मध्यकालीन मिडाइवल पढ़ना है दोस्तों। उसकी जो प्रमुख विशेषता है, देखो दोस्तों हिस्ट्री के अंदर सिर्फ उसकी प्रमुख विशेषताओं के बारे में बता रखा है कि भाई उसकी विशेषताएं और महत्वपूर्ण ऐतिहासिक अठारहवीं शताब्दी के मध्य वर्तमान तक घटनाएं। अब देखो यहाँ पर अगर मैं बात करूं एंशिएंट यानी कि प्राचीन काल और मध्य काल में तो सिर्फ आपको उसकी विशेषताएं पढ़नी है। और अगर मैं बात करूं दोस्तों आपका जो मॉडर्न है, मॉडर्न इंडिया, मॉडर्न के अंदर आपको उसकी वर्तमान की घटनाएं आपको पढ़नी है दोस्तों। ठीक है, इसके बाद आता है भारतीय संविधान, राजनीतिक व्यवस्था, प्रशा, प्रशासन प्रणाली, संवैधानिक विकास। तो ये आपका जो है दोस्तों आपके पॉलिटिक्स से संबंधित है, आपके जो यहाँ पर राजनीतिक सॉरी भारतीय भारतीय संविधान, राजनीतिक व्यवस्था आपको यहाँ पर पढ़नी है। भारत की भौगोलिक विशेषताएं, पर्यावरणीय पारिस्थितिकी परि, परिवर्तन एवं इसके प्रभाव, सामान्य राष्ट्रीय घटनाएं, इसमें करंट अफेयर का भी आपको जोड़ा हुआ है। फिर इसके बाद आता है दोस्तों यहाँ पर जनरल यानी कि ज्योग्राफी। देखो दोस्तों ज्योग्राफी की बात करें तो ज्योग्राफी ये राजस्थान का पोर्शन आ गया पूरा का पूरा, ये राजस्थान का क्या आ गया दोस्तों, पोर्शन आ गया राजस्थान का पूरा का पूरा। देखो भाई, देखो दोस्तों इसके अंदर अगर अपन बात करें, ध्यान से सुनना भाई, यहाँ पर ज्योग्राफी हो गया, हिस्ट्री हो गया, कल्चर हो गया और पॉलिटी हो गया। ये कहाँ का होगा? राजस्थान का, जिसके अंदर वही राजस्थान का ऐतिहासिक प्रमुख जो ऐतिहासिक घटनाएं, महत्वपूर्ण ऐतिहासिक घटनाएं, उसके बारे में राजस्थान की प्रशासनिक व्यवस्था, राज्यपाल, राज्य विधानसभा और उच्च न्यायालय, राजस्थान लोक सेवा आयोग, जिला प्रशासन, राज्य मानवाधिकार आयोग, राज्य निर्वाचन आयोग, लोकायुक्त, राज्य सूचना आयोग और लोक नीति। तो दोस्तों यहाँ पर अगर अपन बात करें तो ये आपका सिलेबस जो रहने वाला है पॉलिटी का रहने वाला है। इसके बाद यहाँ पर सामाजिक सांस्कृतिक मुद्दे, जितने भी सामाजिक सांस्कृतिक मुद्दे हैं उनके बारे में यहाँ पर चर्चा करेंगे। स्वतंत्रता आंदोलन, जन जागरण, जागृति, एकीकरण, लोक कलाएं, चित्रकलाएं, हस्तशिल्प, ये आपका कल्चर वाला पार्ट हो गया जिसके अंदर आपको मेले पढ़ने हैं, त्योहार, लोक संगीत, लोक नृत्य, राजस्थानी संस्कृति एवं विरासत साहित्य, राजस्थान के धार्मिक आंदोलन, संत लोक देव, देवता, पर्यटन स्थल, राजस्थान के प्रमुख व्यक्तित्व। तो ये पूरा का पूरा पोर्शन आपका राजस्थान का रहने वाला है। कुल मिलाकर राजस्थान की पूरी यहाँ पर जीके है दोस्तों, ये आपको ध्यान रखने है मेरे भाई। फिर इसके बाद अगर अपन चर्चा करें दोस्तों, ध्यान से सुनेगा, फिर आता है आपको हिंदी का सिलेबस। अब हिंदी के सिलेबस की बात करें दोस्तों तो हिंदी का सिलेबस भी, हिंदी भी आपका बड़ा महत्वपूर्ण योगदान यहाँ पर अदा करती है। तो हिंदी के अंदर कौन कौन से टॉपिक आपको पढ़ना है, देखो दोस्तों यहाँ पर, तो यहाँ पर दिए गए शब्दों की संधि एवं शब्दों का संधि विच्छेद है, उपसर्ग है, प्रत्यय है, संयोग, शब्द संरचना, शब्दों के से विसर्ग प्रत्यय, कि जितने भी आपका ग्रामर का पोर्शन है पूरा का पूरा यहाँ पर रहने वाला है दोस्तों। शब्द युग्मों का अर्थ भेद हो गया, पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, अर्थ शुद्ध शब्द शुद्धि हो गए, ये सारे वाक्य शुद्ध हो गए, ये सारे की सारी चीजें आपको यहाँ पर बहुत अच्छे से करनी है दोस्तों। इसके बाद देखो दोस्तों, इसके बाद आता है आपका इंग्लिश का। इंग्लिश के अंदर देखो दोस्तों यहाँ पर कंपैरिजन, जो आपके अनसीन पैसेज है, अनसीन पैसेज वो अपने आने वाले, correction of common errors, correct unseen synonyms, antonyms, phrases, idiom phrases, वो सब कुछ आने वाले हैं। मेंटल एबिलिटी, रीजनिंग और न्यूमेरिकल एफिशिएंसी, जिसके अंदर मेकिंग सीरीज, जो आपके सीरीज के प्रश्न है वो भी यहाँ पर आएंगे। इसके बाद में figures, matrix, question, classification, alphabet, test, passage and conclusions, blood relation हो गया, कोडिंग डिकोडिंग हो गया, डायरेक्शन वाले क्वेश्चन हो गए, सिटिंग अरेंजमेंट वाले क्वेश्चन हो गए, आउटपुट वाले क्वेश्चन हो गए, ठीक है। यहाँ पर अगर अपन बात करते हैं दोस्तों तो ये सारे के सारे आउटपुट हो गया, नंबर, रैंकिंग, टाइम, ये सब मेकिंग जजमेंट्स, लोकल अरेंजमेंट, ये सारे के सारे जो आपके टॉपिक जो है रीजनिंग के रहने वाले हैं दोस्तों, ये आपको ध्यान रखना है मेरे भाई। अब देखो दोस्तों, अब आपका सब्जेक्ट आता है कंप्यूटर का। अब अपनी जो टीम है उसके अंदर अभी जो मौजूद है आपके सामने वो अपने सर है जो आपको कंप्यूटर पढ़ाएंगे पूरा का पूरा, और यहाँ पर कंप्यूटर के बारे में आपको जो कंप्यूटर का सिलेबस है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और मैं आप बुलाना चाहता हूँ, बिल्कुल सर आइएगा, योगी सर जो आपके जाने पहचाने हैं, और बिल्कुल सर आएगा भाई।
बिल्कुल नमस्कार साथियों, जैसा आपको अनिल सर ने डिटेल से सारे सिलेबस को यहाँ पर कवर किया है। अब जो हमारा कंप्यूटर है, इस कंप्यूटर सिलेबस के बारे में हम यहाँ पर जानकारी यहाँ पर प्राप्त करेंगे। आपको पता है कि जो हमारे कंप्यूटर सिलेबस है, इस कंप्यूटर सिलेबस के बारे में अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ तो इसका जो वेटेज है, ये वेटेज कितना रहने वाला है, तो इसका वेटेज रहने वाला है दस प्रतिशत। यानी हम कहें कि इसके जो टोटल क्वेश्चंस है वो टोटल कितने क्वेश्चंस होंगे, पंद्रह क्वेश्चंस यहाँ पर रहने वाले हैं। अब इस पंद्रह क्वेश्चंस के अंतर्गत हमने यहाँ पर इसका सिलेबस तो दिया गया है बेसिक कंप्यूटर, यानी सामान्य कंप्यूटर से संबंधित हमसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है, इस सामान्य कंप्यूटर से संबंधित क्वेश्चंस तो पूछते ही है, इससे ज़्यादा इसके एडवांस जो क्वेश्चंस है, एडवांस क्वेश्चंस भी हमसे यहाँ पे पूछे जाते हैं। अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर पहला जो इसका पॉइंट दिया है कंप्यूटर की विशेषता, यानी कंप्यूटर की विशेषता से संबंधित यहाँ पर हमसे क्वेश्चंस यहाँ से पूछे जाएंगे, ठीक है। इसके बाद में कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशंस इंक्लूडिंग, यानी RAM, ROM, file system, input and output device से संबंधित। अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ साथियों तो इसमें कंप्यूटर की यानी मेमोरी से संबंधित क्वेश्चंस यहाँ से पूछे जाएंगे, ठीक है। इसी के बाद में यानी इसकी इनपुट डिवाइस, इसी के बाद में इसकी आउटपुट डिवाइस है, इस आउटपुट डिवाइस से संबंधित यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इसके सॉफ्टवेयर से संबंधित हमसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर के बीच में जो रिलेशनशिप है, इस रिलेशनशिप के बारे में भी हमसे यहाँ पर जानकारी हमें यहाँ पर रखनी है और इसी से संबंधित यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इसके बाद में ऑपरेटिंग सिस्टम, जब हम सॉफ्टवेयर पढ़ेंगे तो सॉफ्टवेयर के साथ में हमें ऑपरेटिंग सिस्टम है, इस ऑपरेटिंग सिस्टम को भी हमें यहाँ पे पढ़ना है। इसके बाद में साथियों यहाँ पर जो नंबर सिस्टम है, इस नंबर सिस्टम को भी हमें यहाँ पर क्या करना है, पढ़ना है, ठीक है। इस नंबर सिस्टम है, इस नंबर सिस्टम को भी हमें यहाँ पर पढ़ना है। इसके बाद में अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ कि पूरा का पूरा एमएस ऑफिस है, यानी एमएस वर्ड, एमएस एक्सेल और एमएस पावर पॉइंट है, इस एमएस जो पावर पॉइंट है, एक्सेल है और वर्ड है, इनसे भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। लगभग जो क्वेश्चंस होंगे आपके लगभग पंद्रह क्वेश्चंस होंगे और पंद्रह क्वेश्चंस में से सात से आठ जो क्वेश्चंस बनेंगे आपके वो बनेंगे एमएस ऑफिस से संबंधित। बाकी जो क्वेश्चंस रहेंगे सात से आठ वो क्वेश्चंस रहेंगे कंप्यूटर के अन्य जो है टॉपिक्स है उन अन्य टॉपिक से संबंधित यहाँ पर क्वेश्चंस रहने वाले हैं। तो आपको ये सारा जो सिलेबस है, ये सारा सिलेबस हमने यहाँ पर डिस्कस किया है 2019 की वैकेंसी का। अब हम जो यहाँ पर सिलेबस डिस्कस करेंगे वो 2023 का करेंगे, लेकिन वो सिलेबस अभी आया नहीं है। जो ये सिलेबस 2019 का है, सेम सिलेबस ही वो यही सिलेबस यहाँ पर रहने वाला है। तो आप एक अच्छी तरह से रणनीति के साथ में अपनी जो तैयारी है, इस तैयारी को आपको क्या करना है, आगे बढ़ाना है। तो ऑल the best, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट जानकारी के साथ में। जय हिंद, जय भारत।